लीव यानी कि छुट्टियाँ। इस वीडियो में हम आपको जो छुट्टियाँ हैं यानी कि आपको एनुअल लीव, कैजुअल लीव और सिक लीव के बारे में जानकारी देंगे। टाइप्स ऑफ लीव, आइए देखते हैं कि कौन-कौन सी लीव्स दी जा रही हैं। एनुअल लीव JCOs को पूरे साल के लिए 60 डेज मिलती है, रिक्रूट्स को 30 डेज दी जाती है। इसी तरह कैजुअल लीव JCOs के केस में 30 डेज और रिक्रूट्स के लिए 30 डेज है पूरे साल के लिए, एक साल में आपको ये लीव मिलती है। सिक लीव, सिक लीव के लिए अगर पूरा पीरियड आपका मिलिट्री हॉस्पिटल में है या सिविल हॉस्पिटल में है तो वो पीरियड आपका जो है वो आपका ड्यूटी ट्रीट होता है। कंडीशन ये है कि वो जो सिकनेस है वो आपको वाइल ऑन ड्यूटी हुई है, यानी कि आप अपनी ड्यूटी के दौरान अगर बीमार होते हैं तो वो पूरा पीरियड जो आप हॉस्पिटलाइज होते हैं वो ड्यूटी ट्रीट होता है। इसी तरह अगर हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो जाने के बाद अगर आपको आपके मेडिकल अथॉरिटी के द्वारा ये एडवाइस किया जाता है कि आपको रेस्ट चाहिए तो उसके लिए जो आप छुट्टी लेते हैं वो आपकी सिक लीव में ट्रीट होता है। और सिक लीव आप जब लेंगे तो वो आपके एनुअल लीव से पहले डेबिट होगी और जब आपके पास अगर एनुअल लीव नहीं है तो उसके बाद आपका जो बाकी का पीरियड है वो सिक लीव ट्रीट रहेगा। और यही पूरी जो कंडीशंस हैं वो रिक्रूट के केस में भी होती हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स फॉर लीव, आइए देखते हैं कि लीव के लिए कौन-कौन सी कंडीशंस दी गई हैं। ज़्यादातर केस में 10 दिन के लिए ही आपको कैजुअल लीव दी जा सकती है एट ए टाइम, लेकिन एक्सेप्शनल सर्कमस्टेंसेस में ये लीव आपको 20 दिन के लिए भी एक्सटेंड की जा सकती है। इसी तरह यूनिट कमांडर अपने डिस्क्रिशन पर किसी भी इंडिविजुअल को 90 दिन तक की एनुअल लीव दे सकते हैं, प्रोवाइडेड कि वो इंडिविजुअल के पास पिछले कैलेंडर ईयर की कोई भी छुट्टी ना बची हो एक्सेप्ट सीएल, यानी कि सीएल को छोड़कर उनके पास कोई भी छुट्टी नहीं होना चाहिए पिछले कैलेंडर ईयर में। ये जो कंसेशन है 90 दिन का, ये सब उन्हीं लोगों पे लागू होगा जिन्होंने कम से कम अपनी पिछले साल की सर्विस जो की है वो 6 महीने की हुई हो, यानी कि at least 6 month service in the preceding calendar year में होना चाहिए ये 90 दिन की कंसेशन लेने के लिए। इसी तरह रिक्रूट के केस में भी लीव ले, एनुअल लीव लेने के लिए कम से कम 6 मंथ की सर्विस होना बहुत जरूरी है। सिक लीव, सिक लीव आपको उस डेट से ग्रांट होती है जिस डेट से आप हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो जाते हैं, उसके बाद से आपकी सिक लीव स्टार्ट हो जाती है। और इंडिविजुअल जो रिटायर होते हैं, डिस्चार्ज होते हैं सर्विस से एट देयर ओन रिक्वेस्ट, इस केसेस में जो एनुअल लीव होती है वो उन्हें 30 दिन ही दी जाती है उस पर्टिकुलर ईयर के लिए।
Accumulation of annual leave for encashment at the time of retirement. Retirement के समय आपकी एनुअल लीव का जो इनकैशमेंट होता है उसके बारे में थोड़ी जानकारी यहाँ हम आपको देते हैं। आपकी सर्विस के दौरान जो भी आपको एनुअल लीव मिलती है, यानी कि आपको जो 60 दिन की एनुअल लीव दी जाती है, उस 60 दिन की छुट्टियों में से आप 30 दिन की एनुअल लीव को अपने retirement के समय इनकैश करवा सकते हैं। ये जो इनकैशमेंट है आपकी छुट्टियों का, वो 300 दिन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, यानी कि retirement के समय आपकी पूरी सर्विस के दौरान बची हुई छुट्टियों में से 300 दिन तक की छुट्टियों को आप इनकैश करवा सकते हैं। इसी तरह इंडिविजुअल अगर 31 जनवरी को रिटायर हो रहे हैं तो उनकी जो भी एनुअल लीव एडमिसिबल है उनको, उसमें से 15 दिन तक की ही एनुअल लीव को इनकैश किया जा सकता है। लेकिन अगर इंडिविजुअल फरवरी और उसके बाद रिटायर हो रहे हैं तो उनकी उस साल की एनुअल लीव जो उनको एडमिसिबल है उसमें से 30 दिन तक की छुट्टियों को इनकैश किया जा सकता है। जो इंडिविजुअल अपनी सर्विस के दौरान अगर एलटीसी ले लेते हैं और उसके ऊपर एलटीसी इनकैशमेंट लेते हैं 10 दिन का, उन्हें सिर्फ 20 दिन तक की एनुअल लीव इनकैश करके दी जाती उस पर्टिकुलर ईयर की जिसमें उन्होंने एलटीसी इनकैशमेंट लिया होता है।